तो स्वागत है दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस पृथ्वी पर पहले कौन आया, आदिमानव या राम भगवान। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो पहले बात कर लेते हैं आदिमानव के बारे में। आज से करीब चालीस लाख साल पहले अफ्रीका के पूर्वी इलाके में एक नई पर्वत श्रृंखला का निर्माण हुआ, ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली। ये पर्वत यहाँ आने वाली मानसूनी हवाओं के लिए अवरोध बन चुके थे और यहाँ के जंगल धीरे धीरे बारिश न आने के कारण सूखते चले गए। और इन्हीं जंगलों में रहते थे एप्स, जिन्हें खाने पीने की कोई कमी नहीं थी। यह पेड़ों में ही अपना खाना ढूंढ लेते थे। पर धीरे धीरे समय के साथ यहाँ बारिश आना बंद हुआ और इन एप्सों को खाने की परेशानी आ गई। तो इन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला लिया पेड़ों से नीचे उतरने का। यह है एडिपिथेकस रैमेडस। ये हमारे पूर्वज हैं जिन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला लिया था। इनका दिमाग महज एक संतरे के बराबर था और इनका आकार केवल चार फीट था। हजारों साल के विकास क्रम के बाद अब आदिमानव दो पैरों पर चलने लगे थे। दो पैरों पर चलने के कारण यह दूर तक देख सकते थे, परंतु दूसरे परभक्षियों से इनकी मृत्यु हो जाती थी। और फिर उन्होंने एक बहुत निर्णायक फैसला लिया समूह में रहने के लिए, और समूह में रह के बहुत बलशाली हो गए थे, इसलिए यह छोटे जानवरों को भगाकर उनका खाना छीन लाते थे। और आपकी जानकारी के लिए हम ये बता दें कि आदिमानव की सात प्रजातियां थी जो इस प्रकार हैं।
Homo habilis, Homo heidelbergensis, Homo rudolfensis, Homo floresiensis, Homo erectus, Homo ergaster, Homo neanderthalensis.
और हम homo sapiens और प्रजाति समय के साथ लुप्त हो गई और हम homo sapiens ही इस दुनिया पे बच पाए। अब आदिमानव नुकीले पत्थरों से हथियार बनाना सीख चुके थे। अब इन हथियारों से आदिमानव को शिकार करने में आसानी होती थी और वह खुद को अन्य जानवरों से बचाए रखते थे। अब आदिमानव मिलजुल कर रहने लगे थे और इनका दिमाग पहले से काफ़ी बड़ा हो चुका था। अभी एक सबसे बड़ी खोज बाकी थी, वह थी aag ki khoj. आज से करीब बीस लाख साल पहले आदिमानव ने इस दुनिया की सबसे बड़ी खोज की, जो थी aag ki khoj. अब आग आ जाने के कारण आदिमानव परिवार बनाने लगे और पहले आदिमानव कच्चा मांस खाते थे और अब यह पका हुआ मांस खा रहे थे, जिसके कारण चबाने में ऊर्जा कम खर्च होती थी। यह ऊर्जा उनके मस्तिष्क में जा रही थी, जिसके कारण आदिमानव एक बहुत बुद्धिमान प्राणी बन चुका था। पर अब भी आदिमानव में किसी चीज़ की कमी थी, वो थी भाषा। हजारों साल के विकास क्रम के बाद अब आदिमानव इस पृथ्वी पर सबसे बुद्धिमान प्राणी बन चुके थे, जो समूह में रहते थे, जिनके परिवार थे और जो अपनी बात दूसरों तक पहुंचा सकते थे।
अब हमें पता है कि पहला आदिमानव कब आया। पहला आदिमानव बीस से पच्चीस लाख साल पहले आया। अब हम बात करते हैं राम जी की। पहले जान लेते हैं युगों के बारे में। सबसे पहले सतयुग, फिर त्रेता युग, फिर द्वापर युग, फिर कलयुग। वाल्मीकि द्वारा रामायण में बताया गया है कि राम जी का जन्म त्रेता युग में हुआ था। वाल्मीकि द्वारा रामायण में बताया गया था कि राम जी के जन्म के समय पांच ग्रह अपनी उच्चतम स्थिति में थे। तो वैज्ञानिकों को अब इस स्थिति की गणना करनी थी। तो वैज्ञानिकों ने अपनी research में बताया गया कि ऐसी खगोलीय घटना बस सिर्फ दो बार घटी है। पहली दस जनवरी पाँच हज़ार एक सौ चौदह ईसा पूर्व, मतलब आज से सात हज़ार एक सौ चौंतीस साल पहले राम जी का जन्म हुआ। और दूसरी चार दिसंबर नौ हज़ार तीन सौ उनचास को। दो दो समय को लेकर अब वैज्ञानिक भी कंफ्यूज हो चुके थे, पर तभी भारतीय पुरातत्व विभाग को मिले अवशेषों से पता चला कि राम जी का जन्म पाँच हज़ार एक सौ चौदह ईसा पूर्व हुआ है, मतलब आज से सात हज़ार एक सौ चौंतीस साल पहले। अब हमें पता है कि पहले आदिमानव आए। Thanks for watching. Subscribe करो यार, बेल आइकन भी दबा देना।